Hi guys, udaan sena written में आपको स्वागत है। नए क्वेश्चन के साथ फिर मैं एक बार हाजिर हुआ हूँ, जिसमें कुछ जीके क्वेश्चन है। तो मैं इसे पहले ला रहा था, जिसमें मैं पंद्रह सोलह पेपर करा चुका हूँ, सेट करा चुका हूँ। मैं फिर से एक बार हाजिर हुआ हूँ इसमें लेके सत्तर से अस्सी क्वेश्चन। तो इसे आप ज़रूर देखें। ये एक हज़ार का सीरीज चल रहा था, जिसमें मैं छः सौ प्लस करा चुका हूँ और जो बचा है उसे मैं करा रहा हूँ। तो ज़रूर अगर आप इस नए चैनल पे हों तो सब्सक्राइब कर लें और अपने चैनल को लाइक करें, शेयर करें, ठीक है, जितना से ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन को। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? तो यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? पेरिस में। कहाँ है? पेरिस में। ध्यान दीजिएगा इसका, पेरिस फ्रांस। विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कहाँ हो, कब हुआ था? तो इसका जो डब्ल्यू विश्व व्यापार संगठन का उन्नीस सौ पंचावन पंचानवे में, कितना? उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था। W T O, world trade organisation इसको बोलते हैं। डब्ल्यू टी ओ डायरेक्ट देता है आपको। शिक्षा की किंडरगार्टन पद्धति किसकी देन है? तो ये जो है फोवेल महोदय थे, इन्हीं के द्वारा ये दिया गया था। तो इसे आप देखें और समझें, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। एन सी ई आर टी की स्थापना कब हुई थी? तो एन सी ई आर टी की स्थापना उन्नीस सौ सोलह में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ सॉरी सॉरी उन्नीस सौ इकसठ। कितना? उन्नीस सौ इकसठ में हुई थी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तानसेन किसके दरबार में संगीतज्ञ थे? तो तानसेन जो थे वो अकबर के दरबार में संगीतज्ञ थे, अकबर के दरबार में गाया करते थे। कौन चार वर्ष तक अकबर का संरक्षक रहा? तो चार वर्ष तक जो था बैरम खान एक आदमी था जो चार साल तक संरक्षक रहे थे। पंडित रविशंकर का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो सितार वाद्य ये करते थे, सितार बजाते थे, जैसे बिस्मिल्लाह खां देता है शहनाई, तो उसी तरह से। चलिए आगे देखते हैं। पेनल्टी कॉर्नर का संबंध किस खेल से है? तो पेनल्टी कॉर्नर जो है हॉकी से है, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। उत्तरी भारत में सर्दियों में वर्षा का कारण क्या है? तो ये पश्चिमी विक्षोभ विक्षोभ है जो आता है, यानी लौटती हुई मानसून, उसके कारण, ठीक है। देवघर ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो देवघर ट्रॉफी जो है क्रिकेट से संबंधित है। क्रिकेट में एक तरह का ट्रॉफी है, जैसे रणजी ट्रॉफी है ना, तो उसी तरह से। रूस की मुद्रा कौन सी है? तो रूस की मुद्रा का नाम है रूबल, है ना, तो ये आप ध्यान दीजिएगा। यहाँ का संसद का नाम ड्यूमा है, तो सब आप ध्यान दीजिएगा। सिंधु घाटी सभ्यता की सिंधु घाटी सभ्यता की प्रसिद्ध बंदरगाह कौन सी थी? तो सिंधु घाटी की सभ्यता की जो सबसे अच्छा बंदरगाह थी लोथल थी, ये गुजरात में है, ठीक है। जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर कौन थे? तो प्रथम तीर्थकर ऋषभदेव और सबसे अंतिम तीर्थकर अभी जो महावीर हैं, है ना, चौबीसवें तीर्थकर जिन्हें बोला जाता है। चलिए आगे देखते हैं। गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी नामक वन में हुआ था, जो नेपाल में पड़ता है, है ना। तो ध्यान दीजिएगा। भगवान महावीर जैन धर्म के कौन से तीर्थकर थे? तो मैं अभी बताया, ये चौबीसवें एवं अंतिम तीर्थकर थे जैन धर्म के। पहले ऋषभदेव, यानी जैन धर्म के संस्थापक किसे कहा जाता है? तो ऋषभदेव को कहा जाता है। भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी? तो प्रतिभा देवी सिंह पाटिल थी, है ना। पहली अगर प्रधानमंत्री पूछे तो इंदिरा गांधी थी। कटक किस नदी पर बसा है? तो कटक जो है महानदी पर बसा हुआ है। बाइनरी भाषा में कितने अक्षर होते हैं? तो दो होते हैं, जीरो और एक। तो आप याद रखिएगा बाइनरी भाषा में जीरो और एक होते हैं। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। लैन का विस्तार क्या है? तो लैन का विस्तार लोकल एरिया नेटवर्क है। डब्ल्यू एन होता है तो बैन होता है, उसको वो वाइड एरिया नेटवर्क होता है। उसी तरह से डब्ल्यू डब्ल्यू होता है तो वाइड वर्ल्ड वाइड वेब। तो ये सब क्वेश्चन आपको आता है तो आप ध्यान दे लीजिएगा। गौतम बुद्ध की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो कुशीनगर में हुआ था, ध्यान दीजिएगा। गोवा पुर्तगाली शासन से कब आज़ाद हुए थे? गोवा बहुत ही वी वी आई क्वेश्चन है। तो ये उन्नीस सौ इकसठ में आज़ाद हुआ था। भारत तो आज़ाद हो गया था सैंतालीस में ही, लेकिन गोवा का आज़ादी मिला था उन्नीस सौ इकसठ में। बक्सर का युद्ध कब हुआ कि इसके कारण यानी फलस्वरूप अंग्रेज का बंगाल, बिहार और उड़ीसा का अधिकार हो गया था। बक्सर में एक युद्ध हुए थे जिसके कारण अंग्रेजों ने बंगाल, बिहार और उड़ीसा पर अधिकार कर लिया था। कब हुआ था? सत्रह सौ चौंसठ में। यानी पूछ सकता है कि बक्सर युद्ध के परिणाम स्वरूप क्या हुआ, तो बंगाल, बिहार और उड़ीसा पर अधिकार हो गया। तो कब हुआ? सत्रह सौ चौंसठ में। चलिए आगे देखते हैं। रोलेटिंग एक्ट कानून यानी एक्ट मतलब कानून होता है, कब लागू हुआ था? तो ये सत्रह सौ तिहत्तर में लागू हुआ था, ध्यान दीजिएगा। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद अंग्रेजों ने मुगल बहाद मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर को कैद करके कहाँ भेजा? क्योंकि भारत में जो पहली क्रांति हुई थी वो अठारह सौ सत्तावन में मंगल पांडे के द्वारा किया गया था, है ना। तो ये ध्यान दीजिएगा, पूछता है कि भारत की आज़ादी की पहली लड़ाई कब लड़ी गई? तो अठारह सौ सत्तावन में। और उसी समय मुगल बादशाह जो था बहादुर शाह जफर था, उसे कैद कर लेकर कहाँ? म्यांमार यानी बर्मा लेकर चला गया था, ठीक है। गांधी जी की दक्षिण अफ्रीका से भारत कब आए? तो 9 जनवरी 1915 को ये लौटे थे, है ना। उसके बाद हमारे गांधी जी भारत आंदोलन में लगे। भारत की पहली बोलती फिल्म कौन सी थी? तो पहली बोलती फिल्म अलम आरा थी। और पहली नहीं बोलने वाली फिल्म यानी भारत की सबसे पहली फिल्म जो थी वो थी ये राजा हरिश्चंद्र जो नहीं बोला जाता था तो उसमें ओनली फॉर फिगर दिखा दिखा जाता था, तो फिगर था। उसके बाद अल्लम आरा आया जिसमें बोलना स्टार्ट हुआ। चलिए आगे देखते हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो ये सातवां है। कैमा है? सातवां। और जनसंख्या में तो अभी दूसरा है, लेकिन देखिए दो हज़ार ग्यारह सॉरी इक्कीस के बाद क्या हो जाता है, हो सकता है प्रथम भी हो जाए भारत, यह है, देखते हैं। भारत की स्थलीय सीमा कितनी है? तो भारत की स्थलीय सीमा जो है पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर है और इकसठ सौ करीब है जो आपका है जलीय सीमा। तो चलिए देखते हैं भारत का पूर्व से पश्चिम तक विस्तार कितना है, उनतीस सौ तैंतीस है किलोमीटर पूर्व से पश्चिम। तो ये ध्यान दे लीजिएगा आप। तिरंगे झंडे को संविधान सभा ने कब राष्ट्रीय झंडा के रूप में अपनाया? तो 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत को द्वारा अपना जो तीन रंग के ये झंडा है जिसमें तिल्ली है, ये अपनाया गया था संविधान सभा के द्वारा, है ना। तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। जैसे जनगणना कब अपनाया गया है ना, ये सब आपसे पूछता है। देखते हैं तो जनगणना को जो है चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, और राष्ट्रीय गीत और राष्ट्रीय गान, ये राष्ट्रीय गान हो गया जनगण मन, और राष्ट्रीय गीत हो गया वंदे मातरम, दोनों को चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को अपनाया गया था। खुदा बख्श पुस्तकालय कहाँ है? तो ये पटना में है। खुदा बख्श पुस्तकालय कहाँ है? पटना में है। सत्रह सौ चौरासी में कोलकाता में किसने एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की थी? तो विलियम जोन्स। विलियम जोन्स जो थे वो सत्रह सौ चौरासी में कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की थी। बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? तो बैंकों के राष्ट्रीयकरण भारत की आज़ादी के बाद यानी उन्नीस सौ उनहत्तर से स्टार्ट हुआ था। और हमारा पहला यानी बैंकों का बैंक जो कहलाता है वो आरबीआई है भारत का, है ना। तो इसे आप ध्यान दीजिएगा, जिसका मुख्यालय मुंबई में है। और इसका स्थापना, आरबीआई का स्थापना उन्नीस सौ पैंतीस में हुआ था, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। किस संविधान संशोधन द्वारा सोलह से सॉरी छः से चौदह वर्ष की आयु के बच्चों के लिए शिक्षा को मौलिक अधिकार बनाया गया और निःशुल्क शिक्षा देने का ये बना? तो ये छियासीवां संविधान संशोधन में। क्या संविधान संशोधन? छियासीवां संविधान संशोधन। किस मौलिक अधिकारों को चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा हटा दिया गया? तो ये संपत्ति का अधिकार जो था वो चौवालीसवां संविधान संशोधन द्वारा हटा दिया गया, ठीक है, क्योंकि ये है ना। साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा को क्या कहा जाता है? तो साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को कर्क रेखा और साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश को मकर रेखा कहा जाता है, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं। सशस्त्र सेना झंडा दिवस कब मनाया जाता है? तो सात दिसंबर को मनाया जाता है, ध्यान दे लीजिएगा। भारत अपना सल थल सेना पूछा जाए तो पंद्रह जनवरी है ना। पाक भारत पाक सीमा रेखा किस नाम से पुकारी जाती है? तो रेड क्लिफ रेखा के द्वारा पुकारी जाती है, क्योंकि रेड क्लिफ सर द्वारा ये बनाया गया था भारत पाकिस्तान सीमा रेखा। भारत में एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कौन है और कहाँ है? तो यह है बैरन द्वीप, जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है।
अमेरिका में कौन सा राज्य अठारह सौ सड़सठ में रूस से खरीदा गया था? रूस से खरीदा था अमेरिका ने। तो ये अलास्का जो है एक राज्य है, एक जगह है, उसे खरीदा था रूस से अमेरिका अठारह सौ सड़सठ में। चलिए आगे दे-, देखते हैं। विश्व विकलांग दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व विकलांग दिवस तीन दिसंबर को मनाया जाता है। होपमैन कप दिस खेल किस खेल से संबंधित है? तो टेनिस से है। नवगठित तेलंगाना राज्य का पहला मुख्यमंत्री कौन है? तो चंद्रशेखर राव हैं, है ना। तेलंगाना राज्य 2014 में बना था, ये आंध्र प्रदेश से हटके बना है, है ना। अभी तेलंगाना का राजधानी आंध्र प्रदेश है, है ना। चलिए ध्यान दीजिएगा, अभी इसका आंध्र प्रदेश ही रह जाएगा, लेकिन सॉरी हैदराबाद, तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद है। आंध्र प्रदेश से की राजधानी बदल जाएगी दस साल बाद, यानी चौदह दस चौबीस में, जो अमरावती हो जाएगी। तो ये सब भी आप याद रखिएगा, है ना। भारत श्रीलंका के बीच कौन सी खाड़ी है? तो मन्नार की खाड़ी है। कौन सी खाड़ी? मन्नार की खाड़ी। चलिए आगे देखते हैं। अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? तो यह है गुरु शिखर, सबसे ऊंची चोटी। किस देश की समुद्री सीमा सबसे बड़ी है? तो कनाडा का सबसे बड़ा है। किस देश की स्थल सीमा सबसे बड़ा है? तो चीन का है, ये भी ध्यान दे लीजिएगा। म्यांमार यानी बर्मा की मुद्रा कौन सी है? म्यांमार अभी नाम हो गया, पुराना नाम इसका बर्मा था। पूछ सकता है कि म्यांमार का पुराना नाम क्या है? तो बर्मा है। तो ये मुद्रा क्या है? तो क्यात है। क्या है? क्यात। जैसे हम लोग का मुद्रा रुपया है उसी तरह से। मौसम संबंधित पर्यावर्तन वायुमंडल की किस परत में होती है? है ना। मौसम संबंधित जो परिवर्तन होता है वो वायुमंडल के किस मंडल में होते हैं? तो ओनली फॉर क्षोभ मंडल में होता है, अन्य कोई मंडल में नहीं होता। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। संसार के सबसे बड़ा सागर कौन सा है? तो संसार के सबसे बड़ा सागर दक्षिण चीन सागर है। गौतम बुद्ध द्वारा उनतीस वर्ष की आयु में गृह त्याग की घटना को क्या कहते हैं? तो महाभिनिष्क्रमण कहते हैं, है ना। गौतम बुद्ध यानी कितने साल में गृह त्याग किए थे? तो उनतीस वर्ष की अवस्था में। तो इसे कहा जाता है महान महाभिनिष्क्रमण, क्योंकि घर की अगर कोई छोड़ देता है तो वो क्या कहते हैं उसे, विपत्ति आ जाना, वही महाभिनिष्क्रमण। और जब ये दिए थे परिवचन पहला, तो उसे धर्म चक्र परिवर्तन भी कहा जाता है इनका पहला वचन को। चलिए आगे देखते हैं। भारत में पंचवर्षीय योजना का अनुमोदन यानी अनुमूलन करने वाला सर्वोच्च निकाय कौन सा है? तो राष्ट्रीय विकास परिषद है, जो उसे देखता है और करता है। भारत के किस राज्य की सीमा चीन, नेपाल और भूटान से मिलती है? तो सिक्किम जो है चीन से में सटा है, नेपाल से भी और भूटान से भी सटा हुआ है। और नाथुला दर्रा कहाँ स्थित है? तो नाथुला जो है सिक्किम में है, है ना। तो चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन।
1912 में अल हिलाल समाचार पत्र किसने शुरू किया था? तो ये मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद जो थे यही स्टार्ट किए थे, क्योंकि ये हमारे पहले शिक्षा मंत्री हैं, तो ये भी ध्यान दीजिएगा। महान चिकित्सक चरक किसके दरबार में थे? तो ये कनिष्क के दरबार में थे, बहुत बड़े चिकित्सक थे जो गौतम बुद्ध के लिए भी इन्हें भेजा गया था देखने के लिए। भारत में मोटरो मेट्रो पुरुष कौन कहलाता है? तो श्रीधरन, श्रीधरन को। भारत की स्वतंत्रता के समय कांग्रेस अध्यक्ष कौन थे? तो जे बी कृपलानी। चलिए आगे देखते हैं। कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच लखनऊ समझौता किस वर्ष हुई थी? तो ये 1916 में हुआ था। जिसे लखनऊ समझौता आपसे पूछ सकता है ओनली फॉर कि लखनऊ समझौता किनके बीच हुई थी? तो कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच। अगर पूछ दे कि लखनऊ समझौता कब हुई थी तो 1916 में। पानीपत का तीसरा युद्ध किनके बीच हुआ था? तो मराठा और अहमद शाह अब्दुल्ली अब्दाली के बीच, कि ये हुआ था आपका 1761 ईस्वी में। ये भी आप याद रखिएगा 1761 ईस्वी में, ठीक है। आरबीआई के नए नियमों के अनुसार चेक और बैंक ड्राफ्ट की वैधता कितने समय का होता है? तो तीन माह का होता है। सबसे लंबा राष्ट्रीय मार्ग कौन सा है? तो एन एच सेवन ऐसे दिया जाता है, लेकिन वर्तमान में एन एच चौवालीस कर दिया गया है, तो आप वहाँ पे ऑप्शन देख लीजिएगा, उसके थ्रू मारिएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। संगमरमर किसका परिवर्तित रूप है? तो संगमरमर जो है चूना पत्थर का परिवर्तित रूप है। विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ है? जनेवा में है। अब विश्व व्यापार संगठन का स्थापना कब हुआ था? तो उन्नीस सौ पंचानवे में। ये मेरा सबसे पहला क्वेश्चन था, तो ये आप देख लीजिएगा, W T O world trade organisation. Chaura Chauri कांड के बाद महात्मा गांधी ने कौन सा आंदोलन को बंद कर दिया, स्थगित कर दिया? तो असहयोग आंदोलन। इसका स्टार्टिंग हुआ था 1920 में और इसका अंत हुआ था 5 फरवरी 1922 को। कब हुआ था? 5 फरवरी 1922 को। आगे चलते हैं। केरल के के तट को क्या कहा जाता है? तो केरल के तट को जो है आपको क्या कहा जाता है? मालाबार तट कहा जाता है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है, तो ये आपसे पूछा जाता है केरल के तट को क्या कहा जाता है? मालाबार तट। ये अगला बार गया एआरओ में आया क्वेश्चन है 2019 में। जेंद अवस्था किस धर्म की धार्मिक पुस्तक है? तो ये पारसी का है, ध्यान दे लीजिएगा, जैसे हम लोग का गीता है, रामायण है, तो उसी तरह से। चलिए आगे देखते हैं। भारत का राष्ट्रगान सबसे पहले कब गाया गया था? तो भारत का सबसे पहला ये राष्ट्रगान जो है 1911 में कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था, है ना। पानी का रासायनिक सूत्र क्या है? तो एच टू ओ है, है ना। औरंगाबाद में ताजमहल की प्रतीक किसने बनवाई थी? तो ये औरंगजेब ने बनाया था। ताजमहल का एक छोटा प्रतीक बनाया गया था।
लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना किसने किए थे? तो श्यामजी कृष्ण वर्मा ने इंडिया हाउस की स्थापना किए थे। चलिए आगे देखते हैं। कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वाइसराय कौन था? तो लॉर्ड डफरिन था, है ना। विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन सा है? अरब प्रायद्वीप। पश्चिमी घाट के अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो सह्याद्री पर्वत श्रृंखला, है ना। छः सौ उनासी नंबर क्वेश्चन देखते हैं, ये पश्चिमी घाट को किस नाम से जाना जाता है? सह्याद्री पर्वत श्रृंखला। तंबाकू के धुएं एवं कौन सा हानि उसमें, यानी तंबाकू के धुएं में, वहाँ लिखा गया में कौन सा हानिकारक तत्व पाया जाता है? तो निकोटीन। जैसे चाय में थिन पाया जाता है, चॉकलेट में निकल पाया जाता है, कॉफ़ी में कैफीन पाया जाता है, उसी तरह से। चलिए, तो वो सभी आप लिख लीजिएगा, कर लीजिएगा। राष्ट्रपति का अध्यादेश कितने समय के लिए लागू होता है? तो छः माह के लिए। मौसमी गुब्बारों में कौन सी गैस प्रयोग होता है? हीलियम गैस होता है, क्योंकि हीलियम हौला होता है इसलिए ऊपर लेके उड़ जाता है। मानव शरीर मानव शरीर में रुधिर बैंक का कार्य कौन करता है? तो तिल्ली, पलीहा या स्प्लीन, तीन नाम से उसे जाना जाता है। ब्लड बैंक, यानी मानव शरीर में ब्लड बैंक कौन है? तो यही है तिल्ली, पलीहा या स्प्लीन। गाय के दूध का पीला रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? कैरोटीन के कारण। और गाजर में भी जो होता है ये कैरोटीन पाया जाता है। पत्ता पीला भी होना कैरोटीन के ही कारण है। तो ये सब आप याद कर लीजिएगा। विश्व एड्स दिवस कब माना जाता है? एक दिसंबर को। और विश्व कंप्यूटर दिवस दो दिसंबर को। चलिए आगे देखते हैं। अब दो क्वेश्चन लास्ट है। भारत में राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किए थे? तो ये मैडम भिखाजी कामा जो थे, वही ये जो तीन गो होना चाहिए, तिल्ली होना चाहिए बीच में चौबीस, ये सब जो डिजाइन दिया गया था। और इसका जो होना चाहिए तीन बाई टू होना चाहिए, तीन अनुपात दो, तीन लंबाई दो चौड़ाई, ये सब जो किए थे ये मैडम भिखाजी कामा ने। सन अठारह सौ तिरपन में आत्मीय सभा का गठन किसने किए थे? तो राजा राम मोहन राय के द्वारा, है ना। तो चलिए बस इतना ही तक है इस वीडियो में। तो udaan sena written को आप सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें और शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में, ठीक है। तो जितना ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है, आप लोग करें तभी ये सक्सेस होगा चैनल। जय हिंद, जय भारत।